वापस लगा देंगे लेकिन आज हम आपको एची जोल बताने जा रहे हैं जो बाटर पाम की सील होती है इसको ठोगने के लिए तूल आता है जो यह माल पास आच चुका है दोस्तों पहला निकल गया है तो मैंने यहां पर हैड कट आप खोला इसका सीधर टैंशनल खोलते हैं स्वागत है फिर एक नए वीडियो कर दोस्तों आज की जो वीडियो वह है ड्यूक 200 को पर और इस ड्यूक 200 में आवाज बहुत ज्यादा आ रही थी मैं खोल चुका हूं और आप लोगों को सांट नी सुना पाया था लेकिन बाइक जब रेट हो ज़रू आपको सांट सुना चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को करें लाइक से शर्ट के अपको देखने को मिलता है चले दो सब पड़ावन से लेकर जबते सीरह इंजन के पास इस तरह इंजन इंजन ने इतना घंदा निकलता तो कीचल कीचल बनावा था ठीक है वह किस कारण से होता है जैसे सस्ता पर बहुत लेट कराना यह डिलर लोग जब गाड़ी बेचते हैं तो क्वालेटी का रखने के लिए और यह जिस भाई की भाई के बचाया था कि मैंने अभी सेकिन भाई को चैक किया तो मुझे साफ पता लगा था इंजन में दिक्कत है लेकिन इतनी दिक्कत होगी यह ऑंना सटार्ट करती हैं लेकिन यहां पर देख रहूँ है जब बहुत जगणा चाहिए गात अवारिट इस जो आपके अपके ब्लब तgrav बहुंत खคरान की मजन्यके फसलग अपर अबर्भाद केृहें अगर कोशिश के घ्यान रखेंish के नेोगि Dos और जिसको नौग स्ब पर दोस्ते हो ने के बाद मज़ा नहीं आता बाई एक बार इंजन करा के देखो कर मज़ा ना है फिर बोलना अभी तरफ जितने भी इंजन के सब के बड़िया चल रहे हैं यह जो हैं इसके इंदर कभी भी बॉल्ड नहीं लगती वह आपको नजर आ रही है जो देख पार हु जो क्रेंक बोल्ड है ही नहीं तो फड़ावट से दूसरी तरफ दिखाता हो और फिर सीधा खूलना स्टार्ट कर दोस्ता एक चीज और जैसे में क्लच कवर खोला ना मैंने यह वाला नट जैसे खोलने के लिए ठूल कर यूज किया तो पतला यह नटी लूस पार यह वाला अगली बार अच्छा लगे देखने में के हां बढ़ी जगह पे इंजन हुआ है ठीक है अगर फ्यूचर में खुलता है तो और देखते हैं मिस्तरी ने या में क्या क्या कांड करें हुए अंदर दोस्तों पहला कांड निकल गया है तो मैंने यहां पर हैड़ कटापा खोला शीदर तेंचनर कोलते हैं तो यह पहला कांड स्टार्ट हो गया है जो किया है इसके अंदर इधर देखो इनते रहो दोस्तों इस के इंदर कितने कांड होने। यह ठीक हो ए और टैंशनर के आगे पर लगा तीया है तो क्या हो खिराब ऑगा और आवास कर रहो तो बंदे न तो दोस्तों चौथा कांड यह देखो जैसे कि आपको नजर आ रहा है यह वाला फाइप क्योंकि कूलेंट यहां से पास होता है और यह वाला बोल्ट खुलने के लिए यह हटाना पड़ता है ठीक है हटाना तो ठीक है उसके लगाने के लिए इतनी सारी बॉंड भर देना इत बोल लगा देंगे ऊपास हो यह कुलेंट कांज सब पास होगा यह दो अंदर देखो इससका अधर देख रहे हो कितना ज्यादा और इसके हाले देख विसको अच्छी तरीके से शाफ किया दीज़ जो इस चीज और श्यां देनी परती जिससे एक इंजर के अच्छी आलस ब तो दोस्तों यह देख रहो यह देख हो यह सो ऑन्ड भर रखा यह देखो यह दो इस तरीके से कभी भी केट्यम के हैट के पर बॉंड ना लखाये लगा जिसकी वेसे विए से प्रव्म्म आना सुरू हो जाएगा ठीक है और यह जो बॉड लगते हैं लोकल पेकिंग के दर ल तो यह देखो, यह है पांचवा कांट, अब आपको दिखाते हूं, इसके अगला कांट, यह देखो, सबसे पहले जैसे कि मैं आपको बताया था, बॉन भरबर के लगा रिखे है, अब यह देखो, यह देखो, यह देखो, यह देखो, हैट की पैकिंग काफी जाता हालत है म Umima बहुत है, लेकिन पैकिंग ओर्जिनल ही रखी अगर वह चा तो इस पैकिंग कोचेंज करतेता है, तो इंजन को हो सकता है, और रिपोर भरर कांट, इसके रिटिंग की वज़े से यह दो हापक के इनजन खराब हो है तो दोस्तो आप देख सकते हो यह जो बहुत ज्यादा इसमें जो लाइन आ रही है इसकी वैसे पिस्टन पुरा पुरा तूट सकता था लेकिन उन्होंने सही टाइम पर इंजन करा लिए यह अच्छा हुआ वहना बहुत ज्यादा इसमें दिक्कत हो सकती है तो जैसे कि आपको मैं क्रेंग के बारे मैं बतारता है तो यह जो खड़ी पेली भी बहुत जादा है इसमें और इसके अंदर काफी निक्शान हो गया है और दोस्तो सात्वा कार्ण यह आपको नज़रा र जो तो पर जो रोकने के लिए पत्ती होती है वह भी मैसिंग है तो दोस्तों मैं चंबर में खुलने जा रहा है तो देखो एक दो तो यह चटा कार्ड देख रहे हो इसके इंदर बॉल्टी हम देन लगाया है इसमें काम के दर एक दो तीन चौता बॉल मिसिंग तो यह चटा कान तो फड़ावट से और देख तो इसके इसके इंदर आप देख सके हैं आप देख सब्सक्राइंगे यह खतम हो भी है पुरी को ब τे south लगा रहा रहा है वार राध्य का उन्वाइए डिंग ग और रोख दो टिखूट अब में अपको क्रैंक कि अभी बताइब औ heh क्रकिंग लगा रहा रहा है दो गोटखे வ हमें आपको देख के क्रइंग के अपको दिक reiter आ CO इसके जो मैंने चेंबर को खरी है वह दिखा दो देख से का यहां पर अच्छी तरीके से चेंबर को किलिंग कर दिया है अब फटावर से इसके अंदर गेर बाक्स को बिठाते हैं और दोस्तों देखो क्लच प्लेट की हलब देखो यह देख रहे हो इतनी जादा और यह लोकल क्लेट प्लेट में आपको बता दू कि यह देखो कुछ इस तरीकी की होती है और दोस्तों इसके जो कटोरा होता है क्लच कटोरा जब बाइक ज्यादा चल जाती है तो यहां पर आप जैसे कि देख सकते हो बहुत जादा कट जाती है तो इसके बहुत जादा स्मूटनेस और पार करेंगे तो यहां पर हम प्रेंग कर देंगे लेकिन इना तो मॉडल के। बिए तरीके के तूल होने चाहिए था लॉक्षाप के अंदर अधर प्रॉपर काम करने में मज़ा आता है चले दोस्तों सब्सक्राइब नजर आए तो यहां पर देख सकते हैं यहां पर आइल का नट लगा तो यह देख लगा रूख है तो इसके अधिन को हटाते हैं और चेक करते हैं कि ऐसा नहों पूरा इंजन पहक हो जा और लीकिस बंदी नहों तो यह काम अभी हमें नजर आया और देखो पहले भी यहां पर काम हुआ पड़ा है तो यहां से लिकिस बंदी नहीं कर पाएंगी जब तो यहां पर आपको नजर आ रहा है इसको साफ करके अच्छी तरीके से चेक करके बैल्डिंग करा रखी है पहले से और बैल्डिंग के उपर एमसील भर रखी ती जू कि अधिन पर फिनेशिंग कर देघा तो यहां पर फाइनस तो आपको पूरा चांबर चेंज होगा चलिस तो फड़ा पर आप फिट करते हैं चलंडर और वह आप दिसको स्लेंडर कर चुकी है इस देखिए इंजन को खड़ा करियो तो अधिन एसकी कुप्रीट कर दिया और यहां पर फिसके हैड यहां पर पुराइं लगाया क्योंकि नहीं वाले के काफी सारे आइटम आने तो जो कि बहुत शॉट पार्ट की तो नहीं हो पा रहे ते यह एंट इनका चल जाएगा स्फिट रपर आदिया और यहां बात करें देखा था है वहां पर दैमेज हुआ तो फाइनली गाइज यह वाला चेंबर आगया हमारे पास जैसे का आपको मने बताया था यह चेंबर यहां से डैमेज है और कफी जादा इसके पर अधी लगी ती तो कस्टमर से यहां पर हमारी बात हुई थी तो उनको हमने यह जब दिखाया उनको नहीं पताता कि उनकी इंजन के अंदर या बाहर क्या डैमेज है जब चेक करते हैं तो इसलिए मैंने को कस्टमर को बुला था कि एक बार इसको देख लो आके क्या होगा अगर यह ऑलका सा टॉर्क जादा लग जाएगा यह हो सकते हैं यहां पर लिकिज ना रोखे क्योंकर बिलकल नीचे का हिस् चेंबर को आप चेंज करते हैं तो फाइनली यह चेंबर आ पास आच चुका है और और अल्री यह गुदाम के दर पड़ा हुआ था चेंबर आप तो आपने चेंबर और यहां पर देख सकते हैं चेंबर कुछ इस तरीक से यह पर लगा जिए और इंजन की फिटिंग भी हो वाला काम भी कंप्रेट हो गया है तो यहां पर सिम्के सैटिंग हो गई हैड भी बैठ गया और यहां पर देख से क्लच को टो रहा है क्लच के पास यहां से जैसे ऐसे लगा रहे हैं हम तो उसके पर कटने के काफी ज्यादा निशान आ रहे हैं जो कि बाइक चलाते हमें हलक अब आपको दिखा दूगा एक बड़ी चले दोस्तों अब फटावर से एक बार मैं आपको पार्ट चेक करा तो जो जो इसके अंदर लोकल निकले हैं और जैसे मैं आपको बताया थे जो ऑल पंप है वो सीज ता तो देखो यह रहा ओल फंप यह चोटी चोटी निशान आ इनी की वेज़से क्यों होता है तो यह देखिए यहां पर सीज मारा हुआ है और बात कि क्लच प्लेट की तो क्लच प्लेट भी इसकी लोकल निकलिया और टैमिंग चैन्ट रोलन की निकलिया ठीक है और टैंशनर के अंदर आपने जुगाट देख लिए तो और मैं आपको इस इंजन के बहुत ज्यादा जुगाड हुआ पड़ा था और अच्छी तरह से इंजन का काम हुआ है अब यह जो इंजन चड़ चुका है जैसे आपके नजर आ रहा है और जो बाइक में सेल्फ मारना बाकि है तो फड़ावड से सेल्फ मारते हैं और सेल्फ का साउंड करने पड़ाव च्याद की जाए इस जो बाइंजन के पड़ाव चलाना अगर आपके में दिख्क्कात आती है तो में चैट से जा जाता है जिससे आप अपने इंजन को रोक सकते हो या कोई बड़े खर्चे से बस सकते हो चले हैं तो पर इससे सेल्फ मारते हैं और फिर इं तो सौंड दोस्ते एक आहा है यहां पर सौंड एक नम बड़ी हो आ रहा है अगर दोस्तों मेरी वीडियो आपको पसंद आगे यहां चैनल पर पहली बार रहा है तो चैनल तरे लाइक से चैनल्ह़िंट में हैं सब्सक्राइब करें ताक कि हमारी नेक्स्ट वीडियो दिन अच्छों अपते चल्दी पहुसके चलिए दोस्तों फिर मिलते नेक्स्ट पाट के आंदर